हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का SUMIT RANA BSc CLASSES में स्वागत है। बेटा आज के इस वीडियो लेक्चर 10 में हम बात करेंगे modern atomic model by Schrodinger. Clear? हमने पिछले लेक्चर में श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को प्रूफ किया था। क्लियर? और श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से क्या-क्या चीज़ें कैलकुलेट होके आई, श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से क्या चीज़ें कैलकुलेट की जाती हैं, क्लियर, उन सारी चीज़ों को हमने विधिवत तरीके से पॉइंट टू पॉइंट समझा था और श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को प्रूफ भी किया था। यहाँ पर ये जो मॉडर्न Atomic Model है, जितने भी पुराने मॉडल हैं उन मॉडल्स में इलेक्ट्रॉन को एक पार्टिकल की तरह ट्रीट किया गया, जबकि यहाँ पर जो मॉडर्न Atomic Model है जो श्रोडिंगर ने डिजाइन किया था, इस मॉडल में, इस मॉडल में जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन को एज ए वेव मान के, नहीं कह सकते हैं कि श्रोडिंगर का जो मॉडर्न Atomic Model है वो इलेक्ट्रॉन की वेव नेचर पर बेस्ड है। इलेक्ट्रॉन की वेव नेचर, वेव नेचर और पार्टिकल नेचर, इसको आपने बहुत अच्छे से पिछले लेक्चर में समझा है। अब ये जो मॉडर्न Atomic Model है, इन-, इसका क्या कहना है, क्या इसकी पोस्टुलेट्स हैं, उन पर हम बात करने जा रहे हैं। तो लिखा है कि इस मॉडल के अकॉर्डिंग, इस मॉडल के अकॉर्डिंग एटम के दो पार्ट होते हैं। जो हमारा एटम होता है इसके अंदर दो पार्ट होते हैं। पहला हमारा न्यूक्लियस, क्लियर, एटम को हम एज ए स्फेरिकल मान के चलते हैं, क्लियर, ये इसका न्यूक्लियस हो गया, ये इसका क्या हो गया, न्यूक्लियस पार्ट हो गया। तो पहला हो गया आपका न्यूक्लियस पार्ट, पॉजिटिव न्यूक्लियस, और दूसरा पार्ट जो है वो आपका है न्यूक्लियस के अराउंड वह थ्री डी स्पेस, जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, मैक्सिमम होती है, आर्बिटल कहलाता है। तो श्रोडिंगर का जो मॉडर्न Atomic Model है उस मॉडल के अनुसार जो एटम होता है इसके दो पार्ट हैं, पहला न्यूक्लियस और दूसरा न्यूक्लियस के चारों ओर का वह थ्री डी स्पेस, जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। उन थ्री डी स्पेस को या उन रीजन्स को हम लोग आर्बिटल्स या एटॉमिक आर्बिटल्स कहते हैं। ये पहला पॉइंट क्लियर हुआ। दूसरा पॉइंट देखिए, दूसरा पॉइंट है कि एटम में न्यूक्लियस के बाहर उसके इलेक्ट्रॉन डिफरेंट डिफरेंट शेप्स और एनर्जी के एटॉमिक ऑर्बिटल में डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कह रहा है कि अगर ये न्यूक्लियस है और इसके चारों ओर, क्योंकि हमने इलेक्ट्रॉन को एज ए वेव मान के चल रहे हैं, अगर एज ए वेव मान के चल रहे हैं तो उसकी पोजीशन तो पर्टिकुलर फिक्स तो होगी नहीं, वो जिन जगहों पर होंगे उनको एनर्जी लेवल्स कहते हैं। क्लियर? तो कह रहा कि एटम में न्यूक्लियस के बाहर electron different different shapes, shape का अर्थ क्या होगा कि जो रीजन्स होंगे जिनको हम लोग एटॉमिक ऑर्बिटल्स कहेंगे उनकी क्या होगी, एक शेप बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एक आकृति बन जाएगी। अभी आप लोग देखेंगे कि ऑर्बिटल्स हमारी चार होती हैं, S P D F. Clear? आगे पॉइंट में अभी डिस्कस करेंगे हम लोग। तो एटम्स में न्यूक्लियस के बाहर उसके इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो अलग-अलग या भिन्न-भिन्न शेप में मिलेंगे, अलग-अलग आकृतियों में मिलेंगे और उन सबकी क्या होगी, एनर्जी भी अलग-अलग होगी। अगर वो एस होगा उसका एनर्जी अलग होगा, पी का एनर्जी अलग, डी का एनर्जी अलग और एफ का एनर्जी अलग। क्लियर?
आगे कह रहा है कि एटॉमिक ऑर्बिटल्स में डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। ध्यान रखना, यहाँ पर जो ऑर्बिटल का डिजाइन बनेगा वो ऐसा हम एक बॉक्स टाइप का बना देंगे और इसमें इस तरीके से इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे। पहला आपका क्लॉकवाइज, दूसरा नहीं। यहाँ पर जो भी दो इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे उनकी जो स्पिन होगी, ये जो स्पिन होगी ये हमेशा आपको अपोजिट मिलने वाली है। कैसे मिलने वाली है? अपोजिट मिलने वाली है। तो कह रहा है कि एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, लेकिन इनकी स्पिन की डायरेक्शन अपोजिट होती है। कहानी समझ में आ रही है? तो सेकेंड पॉइंट क्या कह रहा है कि एटम के बाहर जो स्पेस है उस स्पेस में जो इलेक्ट्रॉन है वो अलग-अलग भिन्न भिन्न आकृतियों में मिलेंगे, उनकी एनर्जी भी अलग-अलग होगी। क्लियर? एनर्जी के एटॉमिक ऑर्बिटल्स क्या रहेंगे? डिस्ट्रीब्यूट रहेंगे, अलग-अलग एनर्जी और शेप के एटॉमिक ऑर्बिटल न्यूक्लियस के बाहर मिलेंगे चारों ओर। और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? दो रह सकते हैं, जिनकी स्पिन हमेशा कैसी रहेगी? अपोजिट। तीसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि हाइड्रोजन एटम में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है। जो आपका हाइड्रोजन है इसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है, जिससे कोई भी इलेक्ट्रॉन या जिसमें या जिससे कोई electron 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 repulsion नहीं लगता है। बात को जरा समझिए। वो कह रहा है कि हाइड्रोजन में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है, अगर एक इलेक्ट्रॉन है तो इसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन पैदा ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपका वो कैसा है, वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम आपका है, क्योंकि इसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में किसी टाइप का कोई रिपल्सन नहीं लगेगा। लेकिन अगर कोई ऐसा एटम है जिसमें मल्टीपल इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स के बीच में मैक्सिमम रिपल्सन पैदा हो जाता है, प्रोड्यूस हो जाता है, जिससे एनर्जी लेवल्स सब एनर्जी लेवल में स्प्लिट हो जाते हैं। स्प्लिट का अर्थ है टूट जाते हैं। इस पॉइंट को जरा समझिए। कह अगर कोई ऐसा एटम है जिसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हैं, <clears throat> मल्टी इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो वो मल्टी इलेक्ट्रॉन्स के बीच में क्या होगा, एक भयंकर वाला रिपल्सन पैदा होगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारे एनर्जी लेवल्स हैं, जो पॉसिबल एनर्जी लेवल्स हैं, जो एनर्जी स्टेट्स हैं, वो क्या होंगे, वो स्प्लिट हो जाएंगे। और वो किसमें टूट जाएंगे, वो आपके सबसेल्स में टूट जाएंगे। सबसेल्स का हिंदी अर्थ होता है बेटा वो उपकोषों में टूट जाएंगे। क्लियर? वो किसमें टूट जाएंगे, उपकोषों में टूट जाएंगे। फोर्थ पॉइंट है कि एटॉमिक ऑर्बिटल से सबसेल या सब एनर्जी लेवल बनते हैं। बहुत अच्छी बात है। जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं, इन एटॉमिक ऑर्बिटल से किनका निर्माण होता है बेटा, सब सेल या सब एनर्जी लेवल्स का। और इन सब एनर्जी लेवल से किसका निर्माण होता है, प्रिंसिपल एनर्जी लेवल या सेल का। इसको कैसे समझेंगे, इसको ऐसे समझिए कि जो हमारी एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल्स क्या हैं बेटा, छोटे छोटे रीजन्स हैं। ये एटॉमिक ऑर्बिटल क्या होंगे, जब कंबाइन करेंगे इनके कॉम्बिनेशन से बेटा क्या बनेंगे हमारे? सबसेल्स बनेंगे, जिनको हिंदी में उपकोष कहते हैं। और ये आपके जो सबसेल्स जब कंबाइन करेंगे, जब ये कंबाइन करेंगे तो बेटा हमारे क्या बनेंगे? प्रिंसिपल एनर्जी लेवल्स। क्या बनेंगे आपके? प्रिंसिपल एनर्जी लेवल्स, जिनको मुख्य क्वांटम संख्या या जिनको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सेल कहते हैं, सेल्स कहते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो एटॉमिक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से सबसेल का निर्माण होगा, यानी कुल मिला के ऑर्बिटल्स मिलकर उपकोष का निर्माण करेंगे और उपकोष मिलकर हमारे कोष का निर्माण करेंगे। क्लियर? <clears throat> ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट है, जैसे यहाँ पर बाकायदा आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर समझाया गया है कि जो हमारी एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं, जब ये कंबाइन होंगी, जब ये कंबाइन होंगी बहुत सारी एटॉमिक ऑर्बिटल्स, तो सबसेल बनेंगे या सब एनर्जी लेवल, जिनको हिंदी में उपकोष या उप ऊर्जा स्तर कहते हैं। और ये जब आपस में कंबाइन होंगे तो जो अगला लेवल बनेगा उसे कहेंगे प्रिंसिपल एनर्जी लेवल्स या सेल कहते हैं। समझ में आ रहा है ना? मुख्य ऊर्जा स्तर। तो ऑर्बिटल्स मिलकर सबसेल बनाते हैं और सबसेल्स मिलकर बेटा क्या बनाते हैं? प्रिंसिपल एनर्जी लेवल, जिनको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सेल्स कहते हैं, हिंदी में बोलते हैं मुख्य ऊर्जा स्तर। कहानी समझ में आ रही ना? यानी इसको ऐसे समझा जाए कि ये हमारा एटम होता है, इस एटम के अंदर बेटा क्या होते हैं, इन एटम्स के अंदर हमारे क्या मिलेंगे? छोटे छोटे ऑर्बिटल्स। इन ऑर्बिटल्स कंबाइन होके, ये ऑर्बिटल्स कंबाइन होके क्या बनाते हैं बेटा? सबसेल बनाते हैं। और ये सबसेल मिलकर क्या बनाते हैं? सेल बनाते हैं। इसको ऐसे समझा जाए या इसको ऐसे समझा जा सकता है कि जो एटम होता है इसके अंदर बड़े एनर्जी लेवल्स मिलते हैं जिनको सेल्स कहते हैं। इन सेल के अंदर इनसे छोटे लेवल्स मिलेंगे जिनको सबसेल कहेंगे, और इन सबसेल से छोटे लेवल मिलेंगे इनको ऑर्बिटल्स, और फिर यहाँ इलेक्ट्रॉन। ये सीक्वेंस सभी लोग याद रखेंगे कि जो हमारा एटम होगा इस एटम के अंदर आपको एनर्जी लेवल्स मिलेंगे, पॉसिबल एनर्जी स्टेट्स मिलेंगे। जब ये पॉसिबल एनर्जी स्टेट्स ब्रेक होंगे, टूटेंगे, तो किनका निर्माण करेंगे? सबसेल्स करेंगे, या कह सकते हैं कि सेल के अंदर आपके सबसेल पाए जाते हैं। और जब सबसेल स्प्लिट होंगे, सबसेल के अंदर कौन मिलेंगे? ऑर्बिटल, और ऑर्बिटल के अंदर ऑर्बिटल के अंदर बेटा कौन मिलते हैं? इलेक्ट्रॉन मिलते हैं। ये सीक्वेंस हमेशा याद रखेंगे। यहाँ पर जो सेल्स होंगे, जो एनर्जी लेवल्स होंगे, इनको English letter K L M N O P Q R द्वारा क्या किया जाता है? प्रदर्शित किया जाता है। जो हमारे एनर्जी लेवल्स होते हैं, ये हमारे जो प्रिंसिपल एनर्जी लेवल्स या जो सेल होते हैं, इनको हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे अल्फाबेटिकल और लेटर होते हैं, alphabetical letter K L M N O, clear, इनको हम लोग <clears throat> जो आपके जो लेटर्स होते हैं इंग्लिश के, इनके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे मान लो कि आपने यहाँ पर पहला लेटर के लिया, दूसरा एल, एम, ये हमारे इंग्लिश लेटर से भी रिप्रेजेंट होंगे या इनको सिंपल नंबर से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये जो नंबर्स होते हैं सिंपल, इन्हीं को बोलते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इन्हीं को क्या कहते हैं? Principal quantum number. ध्यान रखना, या तो एनर्जी लेवल्स को आप इंग्लिश लेटर जो आपके अल्फाबेटिकल जो आपके लेटर होते हैं, क्लियर, वर्णमाला के जो आपके इंग्लिश के अक्षर होते हैं, इनसे प्रदर्शित करते हैं, या इनको आप सिंपल नंबर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इन नंबर्स को आप लोग क्या कहते हैं? Principal quantum number. जैसे यहाँ पर अगर हम बा, बात करें एन बराबर वन, ये आपका पहला एनर्जी लेवल है तो इसको के से लिख सकते हैं, क्लियर। आपका दूसरा एनर्जी लेवल है तो इसको आप एल से लिख सकते हैं, क्लियर। ऐसे ही अगर आपका तीसरा एनर्जी लेवल है तो इसको बेटा किससे लिख सकते हैं? आप एम से लिख सकते हैं। कहानी समझ में आ रही है ना? यहाँ पे हमने इस तरीके का एक न्यूक्लियस बना दिया है और इसके चारों ओर ये हमने एनर्जी लेवल्स ले लिए। इन एनर्जी लेवल्स को आप के एल एम एन ओ से या आप सिंपल इनको नंबर से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर पहला एनर्जी लेवल होगा तो के सेल बोला जाएगा, दूसरा एनर्जी लेवल होगा एल, यानी कहने का अर्थ है कि एनर्जी, ये भी एनर्जी लेवल ही है, चाहे इनको आप इंग्लिश लेटर से रिप्रेजेंट करो या सिंपल आप नंबर से, क्लियर। अगला पॉइंट है कि किसी सेल में सब सेल की कुल संख्या सेल की क्रम संख्या, जिसको प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कहते हैं, के इक्वल होती है। इस बात को समझिए, यहाँ कहना यह है कि किसी सेल के अंदर, अभी मैंने बात क्या कही कि एटम, एटम के अंदर कौन मिलने वाले हैं बेटा? सेल। सेल के अंदर कौन मिलने वाले हैं बेटा? सब सेल। और सब सेल के अंदर बेटा कौन मिलने वाले हैं? आर्बिटल। और आर्बिटल के अंदर बेटा कौन मिलने वाला है? इलेक्ट्रॉन। कहानी समझ में आ रही ना? सेल जिसको आप प्रिंसिपल एनर्जी लेवल, मुख्य ऊर्जा स्तर कहते हैं, इसके अंदर कौन मिलेंगे? सब एनर्जी लेवल, सब सेल मिलेंगे। सब सेल के अंदर आर्बिटल होंगे, फिर आपके कौन मिलेंगे बेटा? इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो एक बात दिमाग में बैठा लो कि किसी सेल के अंदर अगर आपको सब सेल निकालना हो तो क्या करेंगे? तो ध्यान रखना, हमारे पास सब सेल सबको मालूम होना चाहिए, चार होते हैं, एस पी डी एफ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि टेबल आपको दिख रही है, इस टेबल में हमने के एल एम एन, ये हमारे सेल या सेल्स कहलाते हैं, इनका ये सीरियल नंबर है, के होगा तो एन बराबर वन होगा, एल एन बराबर टू, एम एन बराबर थ्री और एन अगर है तो आपका एन बाई एन बराबर फोर हो जाएगा, क्लियर। अब इन जो सेल हैं, जो आपके सेल हैं, इन सेल के अंदर अगर आपको सब सेल निकालना हो, क्यों? आपने क्या पढ़ा कि सेल के अंदर बेटा कौन होते हैं? सब सेल होते हैं, और सब सेल के अंदर आर्बिटल होती हैं और आर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो सेल के अंदर अगर सब सेल निकालना हो तो ध्यान रखना, हमेशा सेल के अंदर जो सबसेल होंगे वो सेल के सीरियल नंबर के बराबर होंगे। यहाँ पर पहला है तो इसके अंदर एक होगा, यहाँ दो हैं तो इसके अंदर सबसेल दो होंगे, यहाँ पर सेल का सीरियल नंबर तीन है तो इसके अंदर सबसेल तीन होंगे, चार हैं तो इसके अंदर चार होंगे। तो इस तरीके से निकालेंगे। देखिए पहला है आपका सबसेल तो एस, क्योंकि सबसेल चार होते हैं, यहाँ पर दो का अर्थ एस कामा पी, तीन का अर्थ है एस पी डी, चार का अर्थ S P D F. Clear. इनको रिप्रेजेंट कर दो तो इसको लिख दो वन एस, इसको लिख दो टू एस टू पी, इसको three S, three P, three D, इसको four S, four P, four D, four F, इस तरीके से इनको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो ओवरऑल इस लेक्चर में इस, इस वाले पॉइंट में हम लोग ये समझे हैं कि किसी सेल के अंदर अगर सब सेल निकालनी हो तो आप क्या करें, सेल का सीरियल नंबर देखें। कहानी समझ में आई? आगे देखिए, यहाँ पर हमने कुछ एनर्जी लेवल्स बनाए हैं, इनको बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। देखिए आप देख रहे हैं कि ये जो आपका येलो कलर से दिख रहे हैं वन टू थ्री फोर, ये जो हमने बनाए हैं बड़े बड़े, ये हमारे कहलाते हैं possible energy states. Possible energy states ये हमारे हैं पॉसिबल एनर्जी स्टेट्स, या इनको कह सकते हैं प्रिंसिपल एनर्जी स्टेट्स, क्लियर, या इनको बोल देते हैं हम लोग सेल्स। कहानी समझ में आ रही ना? अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पहला एनर्जी लेवल है, ये दूसरा एनर्जी लेवल है और ये तीसरा एनर्जी लेवल है। अभी आपको क्या बात समझाई गई कि किसी भी एनर्जी लेवल के अंदर जो हमारा सेल होता है या जो प्रिंसिपल एनर्जी लेवल होता है उसके अंदर छोटे छोटे एनर्जी लेवल्स होते हैं, जिनको हम लोग क्या कहते हैं बेटा, सब सेल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? जिनको हम लोग सब सेल कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा जो आपका पहला है, ये जो पहला एनर्जी लेवल है, इसके अंदर इसके अंदर जो सब सेल होंगे, क्लियर। अभी क्या बोला कि किसी सेल के अंदर अगर सब सेल निकालना है तो क्या देख लें, सेल का सीरियल नंबर। तो यहाँ एक है तो इसके अंदर सब सेल एक होगा आपका, वो भी क्या होगा आपका, एस होगा, यानी वन एस बोलेंगे। यहाँ पर आपके कितने हैं आपका एनर्जी लेवल दो हैं, तो इसके अंदर बेटा दो सब सेल होंगे, एस और पी। कहानी समझ में आ रही ना? ये पहला एनर्जी लेवल है तो इसके अंदर एक सब एनर्जी लेवल होगा जिसको एस कहेंगे या इसको वन एस कहेंगे। ये आपका दूसरा एनर्जी लेवल है, इसके अंदर सब सेल आपके दो मिलेंगे, एस और पी मिलेंगे, इनको लिखेंगे टू एस और टू पी। ऐसे ही जो आपका तीसरा एनर्जी लेवल है, इस इस तीसरे एनर्जी लेवल के अंदर छोटे छोटे एनर्जी लेवल मिलेंगे। कितने मिलेंगे आपके? तीन एनर्जी लेवल मिलेंगे। कहानी समझ आ रही ना? तीन छोटे छोटे एनर्जी लेवल मिलेंगे जिनको आप क्या कहते हैं, सब सेल या सब एनर्जी लेवल। तो पहले में कितना होगा, एक, दूसरे में दो और तीसरे में तीन। अब ये जो छोटे छोटे एनर्जी लेवल इनको थोड़ा सा लिख लेते हैं, तो इनको कैसे लिखेंगे, वन एस, इसको लिखेंगे टू एस टू पी और इसको लिखेंगे three S three P three D. कहानी समझ में आ रही ना? तो ये हमारे क्या है बेटा, ये हमारे सेल्स हैं, या इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एनर्जी लेवल। कहानी समझ में आ रही ना? प्रिंसिपल एनर्जी लेवल। ये बेटा हमारे क्या है, सब सेल हैं। ये बेटा हमारे क्या है, सब सेल्स हैं। इन्हीं को क्या कहते हैं, sub energy level, sub energy level. अब ये जो सब एनर्जी लेवल हैं ये फर्दर टूटेंगे, दोबारा टूटेंगे। अब इनके अंदर आपको क्या मिलने वाली है बेटा, एटॉमिक ऑर्बिटल्स, और इन्हीं में इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे। जैसे पहला आपका है वन एस, क्लियर। तो बेटा आपका एक एस सबसेल है ना, तो इसके अंदर एक एस ऑर्बिटल होगी वन एस। अब यहां पर देखिए, यहां पर टू एस सब सेल है ना, तो इसके अंदर टू एस आर्बिटल, ये टू एस आर्बिटल है और आर्बिटल बेटा इस तरीके की होती है, ये ये आर्बिटल होती है एस, एस में एक ही हो गई। यहाँ पर आपका पी सब सेल है, ये बेटा पी सब सेल है, इसके अंदर तीन पी आर्बिटल होंगी, ये आपकी होंगी तीन पी आर्बिटल, एक दो तीन, ये तीन पी आर्बिटल होंगी, इनको बोला जाता है पी एक्स, पी वाई और पी जेड। कहानी समझ में आ रही ना? ध्यान रखिएगा, सेल के अंदर सब सेल होगा, सब सेल के अंदर आर्बिटल होंगी, तो इनके अंदर होंगे आपके पी सब सेल है, इसके अंदर तीन पी आर्बिटल। इसके बाद फिर आपका थ्री एस सब सेल आ गया, इसके अंदर आपका क्या होगा, एक थ्री एस आर्बिटल होगा। फिर आपका थ्री पी सब सेल है, इसके अंदर तीन पी आर्बिटल होंगी, तीन पी आर्बिटल, ये पी एक्स, पी वाई और पी जेड। इसके बाद थ्री डी सबसेल है, इसके अंदर बेटा कितनी होंगी, पांच डी आर्बिटल। इस तरीके से ये डी पांच D orbital, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, D Z square, ये सारी चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो ओवरऑल हमारे क्या समझ में आई कि ये वाले पार्ट क्या है, एनर्जी लेवल्स, बड़े एनर्जी लेवल्स जिनको हम लोग कहते हैं सेल। इन सेल के अंदर ये मिलने वाले हैं सब सेल, और सब सेल के अंदर कौन मिलने वाले हैं, आर्बिटल्स। यहां तक क्लियर हो गया ना? आगे बढ़ते हैं। देखिए सेवन पॉइंट है कि सबसेल को सबसेल को क्रमशः एस पी डी एफ से शो करते हैं। अभी भी बताया है कि जो सबसेल्स होते हैं उनको S P D F, sharp, principal, diffuse और फंडामेंटल, इनकी फुल फॉर्म होती है। क्लियर, एस पी डी एफ से शो करते हैं। अगला पॉइंट है कि सबसेल की जो नेचर व शेप है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। ध्यान रखना, यह सबसेल अलग होगी, पी अलग होगी, डी अलग होगी, एफ अलग होगी, इनका नेचर भी अलग अलग होगा और इनकी आकृतियां भी अलग अलग होंगी। ये जैसे गोलाकार होती, पी डंबल होती, डी डबल डंबल होती और एफ हमारी स्ट्रक्चर इसकी कॉम्प्लेक्स होती है। कहानी समझ आ रही ना? अगला पॉइंट है कि जो हमारा यह सबसेल है, भाई कॉन्सेप्ट तो वही चलेगा कि सेल, सेल के अंदर सबसेल, भाई सेल, सेल के अंदर सबसेल और सबसेल के अंदर आर्बिटल और आर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन। ये कॉन्सेप्ट हमेशा आप केमिस्ट्री में याद रखेंगे। कभी क्वेश्चंस या कोई भी मॉडल या कोई भी आप थ्योरी पढ़ेंगे तो आपके कभी भी बाउंस नहीं होगी, हमेशा ये पॉइंट समझ में आएंगे। तो जैसे यहाँ पर यह सबसेल है, अभी मैंने क्या बोला कि सबसेल के अंदर कौन होती हैं, आर्बिटल्स होती हैं। तो यह सबसेल के अंदर बेटा एक एस आर्बिटल होगी, इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है एक बॉक्स बना के। ओके, एक पी सबसेल, एक पी सबसेल, अभी बताया था एक पी सबसेल में बेटा कितनी होंगी, तीन पी आर्बिटल होंगी, P X, P Y, P Z. कहानी समझ में आ रही है ना? और एक आर्बिटल के अंदर बेटा कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, दो। तो इसका अर्थ क्या है कि एस के अंदर बेटा कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो होते हैं। इसके बाद पी सबसेल, पी सबसेल के अंदर तीन पी आर्बिटल होंगी और एक आर्बिटल में बेटा अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं पॉजिटिव स्पिन के, एक आर्बिटल में दो, तो पी, टोटल कितने आ गए आपके पी सबसेल में, एक पी सबसेल में छह इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, इसलिए पी सिक्स लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? P six. अगला है डी आर्बिटल, तो एक डी आर्बिटल के सॉरी एक डी सबसेल के अंदर, एक डी सबसेल के अंदर के अंदर पांच डी आर्बिटल्स होती हैं। कितनी डी आर्बिटल्स होती है? पांच। तो यहां पर एक में कितने इलेक्ट्रॉन बे, बे, बेटा होते हैं? एक आर्बिटल में दो होते हैं, तो टोटल कितनी आर्बिटल है? पांच। तो इसका अर्थ है कि एक डी सबसेल में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे आपके? दस हो जाएंगे। ऐसे ही अगर एक एफ सबसेल में देखना है तो एक एफ सबसेल में सेवन एफ आर्बिटल होती हैं। कितनी आर्बिटल होती हैं? सात आर्बिटल होती हैं। क्लियर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये दिखा दिया गया है डी में पांच आर्बिटल हैं, भाई डी सबसेल्स में एक डी सबसेल में कितनी आर्बिटल है आपकी? पांच हैं। ये पांच डी आर्बिटल्स हैं, D X Y D Y Z D Z X D X square minus Y square D Z square. Clear. और एक एफ सबसेल में कितनी मिलेंगी? सात। ये देखिए आपकी टोटल सात है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सात हैं। इनमें कितने इलेक्ट्रॉन बेटा रहते हैं एक आर्बिटल में? दो दो, इस तरीके से भरोगे तो एफ में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने निकल के आएंगे? चौदह। और इनके नाम भी दिए F cube X, F cube Y, F cube Z, F Z X square Y square, F X. इनको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं, बस इतना ध्यान रखिएगा कि इसमें क्योंकि एफ का बहुत कम यूज होता है, इनकी ये, ये नेमिंग बहुत कम लिखी जाती है, बस एस पी डी तक ही काम हो जाता है। क्लियर। फिलहाल में मैंने लिख दिया आपकी नॉलेज के लिए कि मालूम होना चाहिए। कहानी समझ में आ रही ना? तो एक एफ सबसेल में कितनी बेटा आर्बिटल होंगी आपकी? सात होंगी, और प्रत्येक आर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, तो कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे बेटा? चौदह हो जाएंगे। अगला पॉइंट है कि किसी सेल में आर्बिटल की संख्या एन स्क्वायर होती है, जहां एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। इसको जरा समझते हैं कि किसी सेल में आर्बिटल की संख्या एन स्क्वायर की इक्वल होती, इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे अभी देखते हैं। चलो इसको भी पहले देख लेते हैं कि किसी सेल में जो आर्बिटल की संख्या होगी वो एन स्क्वायर होती, इसको कैसे समझा जाए। जैसे मान लो कि आपसे कहा जाए, जैसे मैंने ले लिया के एल एम, क्लियर, ये हमारे क्या है सेल, इनके नंबर हैं वन टू और आपका थ्री। क्लियर। सेल के अंदर बेटा आपको क्या मिलने वाले हैं? सेल के अंदर मिलने वाले हैं आपको सब सेल। तो ये भाई आपके सेल हैं। क्लियर। सेल के अंदर क्या मिलने वाले हैं? सब सेल। तो सब सेल भी इन्हीं नंबर के इक्वल होते हैं। अभी बताया भी है कि सेल के अंदर जो सब सेल होंगे वो किसके बराबर होंगे बेटा? सेल के अंदर सब सेल जो होंगे वो सेल के नंबर के बराबर होंगे। अब यहाँ पर सब सेल बेटा एक है तो इसके अंदर एक हो जाएगा। इसके अंदर बेटा कितने हैं? यहाँ पर एक है एस, इसके अंदर दो हो जाएंगे एस और पी, इसके अंदर तीन हो जाएंगे एस पी डी। कहानी समझ में आ रही ना? अब सबसेल के अंदर बेटा कौन होते हैं? हमारे आर्बिटल होते हैं। क्या होते हैं? आर्बिटल। अब जैसे यहाँ पर एस सबसेल है, एक एस सबसेल है, एक एस सबसेल, तो इसके अंदर बेटा क्या होगी? एक एस आर्बिटल, एक एस आर्बिटल होगी, और वो आपकी कुछ ऐसी होगी। और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो होंगे। इलेक्ट्रॉन से लेना देना नहीं, आर्बिटल से लेना देना है। अब यहाँ पर जो दूसरा सबसेल है, दूसरे भाई आपका सेल नंबर एल बराबर टू है, इसके अंदर सब सेल दो मिलेंगे। अब इस सब सेल के अंदर हमको ऑर्बिटल देखनी है, तो यहाँ पर आपको भी क्या बताया कि सेल में अगर ऑर्बिटल निकालनी हो तो जो नंबर है उसका स्क्वायर कर दो। तो यहाँ पर वन का स्क्वायर करेंगे तो बेटा कितना आएगा, वन का स्क्वायर करोगे तो वन निकल के आएगा। ये जो वन निकल के आया ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है ऑर्बिटल की संख्या, जो भी यहाँ पर आप प्रूव भी कर चुके हो कि एक एस सबसेल में एक एस ऑर्बिटल होगी। कहानी समझ में आ रही ना। अब हम देखना चाह रहे हैं कि जो दूसरा सबसेल है, जो दूसरा सबसेल आपका है, यहाँ पर देख रहे हो कि एल जो आपका है ये दूसरा सेल है, इसके अंदर सबसेल बेटा कितने होंगे, दो। इसका स्क्वायर कर दो, दो का स्क्वायर बेटा कितना आ जाएगा, दो का स्क्वायर चार आ जाएगा। दो का स्क्वायर कितना आ जाएगा, चार। तो क्या चार सबसे ऑर्बिटल होंगी या नहीं होंगी, क्लियर। तो इसको हम देख लेते हैं, यहाँ पर एस और पी हैं, तो एस में यहाँ बेटा एक होगी और पी में यहाँ पर कितनी ऑर्बिटल होंगी, तीन। अब काउंट करो, एक दो तीन और एक चार आ गया। तो ध्यान रखना कि कभी भी सेल के अंदर ऑर्बिटल की संख्या निकालनी हो तो डायरेक्ट क्या कर दो, उस सेल के नंबर का स्क्वायर कर दो, तो क्या निकल के आ जाता है आपका आर, ऑर्बिटल की संख्या। क्लियर। अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट हमने एक टेबल की फॉर्म में लिया है। इस टेबल की फॉर्म को अच्छे से यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पर आपका कॉलम है सबसेल का, इधर है number of orbital in subshell, यानी जो सबसेल है उसमें कितनी ऑर्बिटल्स हैं, फिर उन सबसेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, और फिर उनके रिप्रेजेंटेशन, लिखा representation of electron in given subshell. अब जैसे यहाँ पर सबसेल हमने ली है चार एस पी डी एफ, ये हमारी क्या है बेटा, चार सबसेल हैं जिनको हिंदी में हम लोग कहेंगे उपकोष। क्लियर। अब number of orbital in subshell, और हमें मालूम है कि जो उपकोष होते हैं बेटा इनके अंदर कौन छिपे होते हैं, ऑर्बिटल। तो जैसे पहला उपकोष है, पहला है, तो इसके अंदर सबसेल कितने होंगे, सॉरी ऑर्बिटल्स निकालने, ऑर्बिटल्स निकालने हैं तो करना क्या है, यहाँ पर कितना हो जाएगा बेटा एक, अभी बताया भी था, पी में कितनी होती है ऑर्बिटल तीन, डी में पांच और एफ में कितनी होती है सात। अभी जस्ट पीछे लेक्चर में पढ़ाया है कि जो एस सबसेल होगा इसके अंदर एक एस ऑर्बिटल होगी, पी के अंदर तीन होंगी, डी के अंदर पांच होती हैं और एफ के अंदर सात होती हैं। ये बेटा क्या है, ये ऑर्बिटल की संख्या है। ये बेटा क्या ऑर्बिटल, ये हमारे सबसेल हैं, ये बेटा हमारे क्या हैं सबसेल, और इन सबसेल में हमने निकाल ली ऑर्बिटल की संख्या। इसके अंदर एक होती है, पी के अंदर आपकी तीन ऑर्बिटल होती हैं, डी के अंदर बेटा आपकी इस तरीके से एक दो तीन चार और एक पांच होंगी, और एफ के अंदर बेटा कितनी होंगी आपकी सात, एक दो तीन चार एक पांच एक छः और एक सात, इस तरीके से निकाल देंगे। अब यहाँ पर देखिए फिर हमें निकालना है इनमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, तो इनमें जब आप इलेक्ट्रॉन भरोगे तो इसमें दो रहेंगे, इसलिए इसमें दो भरे जाते हैं। फिर आप पी में भरिए तो एक में कितने आएंगे बेटा, दो आते हैं तो इस हिसाब से कितने टोटल हो जाएंगे, छः हो जाएंगे। तो यहाँ दो, यहाँ छः, यहाँ दस, यहाँ चौदह, इस तरीके से आप भर लेंगे ना। तो यहाँ पर इस तरीके से इनको प्रदर्शित भी किया जाता है। अभी हमने पीछे भी पढ़ा है तो यहाँ पर चीजें समझ में भी आ रही होंगी किस तरीके से हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पहुंचते हैं। अगला जो है क्लियर, यहाँ तक हमारे पॉइंट कंप्लीट हो गए हैं आपके जो मॉडर्न Atomic Model था। अब मॉडर्न Atomic Model के बाद यहाँ पर एक छोटा सा शॉर्ट आंसर है, electron cloud model of the hydrogen atom, इसको जरा समझ लेते हैं। देखिए जो हाइड्रोजन एटम का जो क्लाउड मॉडल है इसको किस तरीके से पढ़ा जाए। इनका कहना है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो वेव की फॉर्म में है। इलेक्ट्रॉन जो है न्यूक्लियस के चारों ओर क्लाउड की फॉर्म में रहते हैं। कैसे रहते हैं? करा हाइड्रोजन के एक एटम में न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन होता है, जो हाइड्रोजन का एक एटम होता है, भाई यहाँ पर इसका कितना होता है, वन एच वन होता है, तो इसका एटॉमिक नंबर वन होता है। इसी एटॉमिक नंबर को क्या कहते हैं, प्रोटॉन कहते हैं। और ये प्रोटॉन कहाँ मिलेगा आपका, न्यूक्लियस के अंदर मिलेगा। और इलेक्ट्रॉन, भाई इसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, एक ही प्रोटॉन होता है, तो प्रोटॉन होगा न्यूक्लियस के अंदर और इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो होंगे आपके न्यूक्लियस बाहर। इलेक्ट्रॉन कितना होता है बेटा इसके अंदर, एक होता है। तो कह रहा हाइड्रोजन के एक एटम के न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन होता है तथा इलेक्ट्रॉन का निगेटिव चार्ज क्लाउड की फॉर्म में न्यूक्लियस के चारों डिफ्यूज्ड माने फैला होता है। इलेक्ट्रॉन क्लाउड का डेंसिटी हर जगह एक समान नहीं होता है। जो आपका इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा उसकी डेंसिटी, उसकी मात्रा हर जगह एक जैसी नहीं होगी, वो यूनिफॉर्मली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं रहेगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कह रहा है कि जो आपका प्रोटॉन है वो तो न्यूक्लियस के अंदर रहेगा और जो इलेक्ट्रॉन है वो क्लाउड की फॉर्म में न्यूक्लियस के चारों ओर डिफ्यूज्ड रहेगा, फैला रहेगा, विस्तृत रहेगा। क्लियर। और ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड की जो डेंसिटी है, उसकी जो मात्रा है वो हर जगह एक समान नहीं रहती है। क्लियर। करा इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इलेक्ट्रॉन क्लाउड की जो डेंसिटी है जिन क्षेत्रों में ज्यादा होती है उन क्षेत्रों को क्या कहते हैं, करा जिन क्षेत्रों में मैक्सिमम होती है अर्थात उन रीजन्स में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है उन रीजन्स को एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। ध्यान रखना, वो कह रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, क्लियर, इलेक्ट्रॉन की जो मात्रा है वो हर जगह एक जैसी नहीं होगी, कहीं कम कहीं ज्यादा। जिन जगहों पर ज्यादा होती है ऐसे रीजन को, ऐसे क्षेत्रों को, ऐसी जगहों को, ऐसे स्पेस को हम लोग क्या कहते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल्स कहते हैं। क्लियर। यहाँ पर एटॉमिक ऑर्बिटल्स की एक बार दोबारा फर्दर डेफिनेशन रिपीट की गई है। क्लियर। दोबारा करा न्यूक्लियस के चारों ओर, न्यूक्लियस के चारों ओर का वह थ्री डी स्पेस जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है उन थ्री डी स्पेस या रीजन को एटॉमिक ऑर्बिटल्स कहते हैं। क्लियर। ये था हमारा हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड मॉडल। आगे मूव करते हैं, यहाँ पर आप एक चित्र देख रहे हैं, यहाँ पर न्यूक्लियस बना दी गई है। क्लियर। जैसे न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन आपको मिलेगा और इसके चारों ओर ये हमने इलेक्ट्रॉन क्लाउड इस तरीके से रिप्रेजेंट किया। बस ध्यान रखना ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड की मात्रा हर जगह एक जैसी नहीं होगी, कहीं मात्रा कम होगी, कहीं मात्रा ज्यादा होगी। तो ओवरऑल इस वीडियो लेक्चर में हमने बात की है कि हमारा श्रोडिंगर का जो मॉडर्न Atomic Model है वो क्या होता है, और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड मॉडल, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड मॉडल, इन दोनों को हमने अच्छे से डिस्कस किया। इनको पढ़ने के बाद आपको ये पूरा डाटा आपके पास ये आ जाएगा, जो अभी तक इनको अगर हम हल्के से हाईलाइट आपको दिखाएं तो आपके दिमाग में, जहन में इतनी चीज़ें मालूम होनी चाहिए, बस इतनी ही याद रखना है जो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर एक मिनट का। ये न्यूक्लियस है, क्लियर, या कह सकते हैं कि ये एटम है। इस एटम के दो पार्ट हैं, पहला ये न्यूक्लियस और दूसरा पार्ट है आपका न्यूक्लियस के चारों ओर का थ्री डी स्पेस, जहां इलेक्ट्रॉन रहते हैं और इनको ऑर्बिटल कहते हैं। इतनी याद रखेंगे पहली बात। दूसरी बात याद रखेंगे कि जो न्यूक्लियस के चारों ओर जो एनर्जी लेवल्स हैं, जो एनर्जी लेवल्स हैं जिनको हम लोग प्रिंसिपल एनर्जी लेवल कहते हैं, क्लियर, या इन्हीं को हम लोग क्या कह देते हैं, सेल्स कह देते हैं। इनके अंदर छोटे-छोटे आपके और लेवल मिलेंगे, उन छोटे-छोटे लेवल को हम लोग क्या कहेंगे, सब सेल कहेंगे, या इन्हीं को कहेंगे सब एनर्जी लेवल। क्या कहेंगे, सब एनर्जी लेवल। ओके, इन सब एनर्जी लेवल के अंदर छोटे-छोटे लेवल और मिलेंगे जिनको कहेंगे ऑर्बिटल कहेंगे, और इन्हीं ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन होगा। बस आप सभी लोग मेरी इतनी बात ध्यान से सुन लो, बस आपका मॉडर्न Atomic Model तैयार हो गया कि एनर्जी लेवल्स या प्रिंसिपल एनर्जी लेवल्स या सेल, ये जो है, क्लियर, इनके अंदर आपको क्या मिलने वाले हैं, सब सेल या सब एनर्जी लेवल मिलने वाले हैं, और इनके अंदर ऑर्बिटल और ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन। जो सब सेल या सब, सब एनर्जी लेवल हैं इनको जनरली के एल एम एन या आपके जो नंबर्स हैं इनके द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। जो सब एनर्जी लेवल हैं इनको एस पी डी एफ से रिप्रेजेंट किया जाता है, और जो ऑर्बिटल होती हैं ये भी चार प्रकार की होती हैं, इनको भी एस पी डी एफ से रिप्रेजेंट। बस अंतर इतना है कि जो सबसेल होता है उसके अंदर कौन होती है, ऑर्बिटल। जैसे आपका अगर यस सबसेल की बात की जाएगी, किसकी, यस सबसेल की, तो इसके अंदर एक यस ऑर्बिटल होगी, ध्यान रखना, यस सबसेल के अंदर एक एस ऑर्बिटल। अगर वो कहेगा पी सबसेल तो इसके अंदर कितनी होंगी बेटा, तीन पी ऑर्बिटल, बस ध्यान रखना। अगर वो डी सबसेल कहेगा तो इसके अंदर बेटा कितनी होंगी, ये पांच डी ऑर्बिटल, इस तरीके से। ऐसे एफ के लिए बोला जाएगा तो बेटा कितना हो जाएगा आपका, आपका कितना हो जाएगा, सात। अगर वो किसके लिए बोला जाएगा, डी के लिए बोला जाएगा, एफ के लिए बोला जाएगा तो बेटा कितना हो जाएगा, सेवन एफ ऑर्बिटल। क्लियर, उम्मीद है ये वीडियो लेक्चर आपके बहुत अच्छे समझ में आया होगा। क्लियर, मिलते हैं अपने।